होना यही चाहिए भक्तों के अंदर, सेवादारों के अंदर। भक्त और सेवादार भी दो प्रकार के होते हैं। बुरा ना मानना बच्चों, क्योंकि आपको कहा है अपना अनुभव बताएँगे और सच्ची बात बोलेंगे। चापलूसी हमें पसंद कभी नहीं थी, ना आज है ना कल रहेगी। झूठ बोलना ना अच्छा लगता था, ना लगता है और ना ही कभी लगेगा। तो दो तरह के सारे लोग होते हैं कम से कम, बाकी तो बहुत तरह के होते हैं। गिरगिट तो इसीलिए तो गायब हो गई क्योंकि उसकी जगह आदमी ले चुका है। आज पल पल रंग बदलता है, बात करते करते कभी यू टर्न ले जाए, सामने वाले को देखा अच्छा इसका रंग बदल रहा है, तब पता चलता है जब यू टर्न ले जाता है बात करते करते। सो बात चल रही थी भक्ति की। भक्त भी दो प्रकार के, सेवादार भी दो प्रकार के होते हैं। एक होता है भक्ति करना मजबूरी में कि यार टाइम पास, अरे आधा घंटा तो लगाना पड़ेगा यार, पिताजी हर बार कहते पंद्रह मिनट तो लगा दो। उनकी निगाह मिनटों में ज़्यादा रहती है, भक्ति में कम रहती है। ठीक है, भक्ति जितनी कर ली हो नहीं सकता, और कोई भी चीज़ करी हुई का रिजल्ट आए ना आए, की गई भक्ति का रिजल्ट सौ परसेंट आता है। पर एक भक्ति होती है इंजॉय, कि यार आप अपने सतगुरु को खुश पाना है, रूहानी नज़ारे लेने हैं, वो उसकी रजा, वो नूरानी में आए, रूहानी में आए, दुनियावी रूप में आए, किसी भी रूप में आ जाए, उसको पा के रहेंगे। और आप तो उसकी मस्ती में उसकी अनहद सुन के रहेंगे। एक मस्ती में सुमरन करना, एक खुशी में सुमरन करना, चाहे पाँच मिनट क्यों ना हो जाए, उसका कोई मुकाबला नहीं। एक नींद आठ घंटे पड़े रहते और करबट पे करबट दे तेरे की इधर उधर चद्दर बेचारी सुबह उठते हैं, उसके इतनी सलवटें पड़ी होती हैं पूछो मत। और एक चार घंटे या छह घंटे इतनी डीप स्लीप सोते कहते घोड़े बेच के सो गया। किसी डॉक्टर से किसी भी पैथी में पूछ लो, वो जो डीप स्लीप है चार या छह घंटे की, वो अठारह घंटे की नींद से अरबों गुना ज्यादा अच्छी है। तो उसी तरह ये भक्ति है। एक होता है दिखावा करना, मैं ये कर रहा हूं, लोगों को लगता है यार ये तो बड़ा नजदीक है। आपको पीछे भी एक बार ये टॉपिक चला था, बड़े पाँवों से छूने लग जाते हो आप, यार ये तो पिताजी के ऐसे नज़दीक होगा, ये फलाना। बिल्कुल आपकी गलत सोच है। नज़दीक है तो दिल में सत्कार होना चाहिए, झुकना है तो अल्लाह वाहेगुरु और राम यार होना चाहिए।
हम ये नहीं कहते कि तने रहो, वैसे तो हर का किसी का सत्कार करो, हाथ जोड़ के नारा लगाओ। वैसे हमने नारे का भी एक तरीका सोचा था, आपको बताएंगे फिर कि भाई, अ, खास करके जिनके लॉकेट पहने हुए हैं, जो सारे धर्मों को, उसका मतलब ये हो जाता है कि इसने लॉकेट पहना तो इंसान है, इंसान का मतलब हो गया सारी सृष्टि, सारे ऊंच नीच को एक समान मानने वाला, तो इसलिए वो इंसान दर्जा दिएगा। और पशु तो आप पहले भी नहीं थे, आदमी तो पहले भी थे, लेकिन आदमी आदम से पैदा हुआ, मनुष्य मनु से पैदा हुआ। यहाँ जब इंसान बन जाता है तो उसकी एक पहचान बन जाती है, दीनता, नम्रता, प्यार, मोहब्बत, हर किसी को एक नजरिए से देखना, कोई ऊंच नीच नहीं, कोई किसी धर्म के खिलाफ नहीं बोलना, किसी के खिलाफ गलत नहीं बोलना, भला ही भला सोचना और भला ही भला करना, ये इंसान का काम हो जाता है।